Hi guys, welcome back to my channel. Guys, हम ना साल भर के लिए कोई अनाज है ना स्टोर करके रखते हैं तो फिर उसमें ना कुछ ना कुछ मिलाना पड़ता है। तो हम बहुत सारा केमिकल भी यूज़ करते हैं कभी कभी पारद की गोलियाँ डालते हैं, पाउडर डालते हैं और नेचुरल भी तरीके बहुत हैं। तो किसी को नेचुरल तरीके झंझट वाले लगते हैं। तो उनमें से है ना गेहूँ वगैरह हमें स्टोर करने के लिए ना केमिकल ज़्यादा यूज़ करते हैं आजकल। तो वैसे ही दाल भी है तो दालों में भी कोई कोई पाउडर वगैरह लगा कर रखता है। लेकिन मुझे तो अच्छा नहीं लगता ऐसे केमिकल वाले या कुछ भी ऐसे यूज़ करने के लिए। तो मैं ज़्यादातर नेचुरल तरीका ही यूज़ करती हूँ। तो जैसे गेहूँ में मैं नीम का पाला डालती हूँ तो वो भी किस तरह से डालूँगी तो वो एक आधी बार बताऊँगी वीडियो में। लेकिन आज मैं तुअर दाल स्टोर करके रखूँगी। तो तुअर दाल को मैंने चार दिन है ना अच्छे से धूप में सुखाया है। किसी चादर में वगैरह या कोई लंबे जैसे कपड़ा रहता है, लंबा कपड़ा आपके यहाँ चाद दुपट्टा वगैरह, उसमें है ना पतली पतली डालकर ना अच्छे से सुखाना होता है और चार दिन अच्छी कड़कड़ाती धूप देना होता है, फिर उसके बाद स्टोर करना होता है। फिर उसमें भी हम ऐसा एक, ऐसे एक चीज़ मिलाएँगे जिससे ना हमारी दाल ख़राब होंगी और साल भर अच्छी रहेगी। तो हम तुअर दाल को अभी इसमें स्टोर करते हैं जार में। और हो सके तो प्लास्टिक का कंटेनर लीजिए, उसमें अच्छी रहती है दाल। तो गाइस चलिए हम स्टोर करते हैं हमारी दाल। गाइस आधा जार हो गया है हमारा। तो हम ना ये सूखा नारियल है तो हम सूखा नारियल डालेंगे। गीला नहीं डालना है, सूखा नारियल डालना है। इससे हमारी दाल है ना ख़राब नहीं होती और नारियल भी ख़राब नहीं होता। ये दोनों भी चीज़ें साबुत रहती है और ये बहुत ही अच्छा और नेचुरल तरीका है दाल को स्टोर करने का साल भर के लिए। तो हम खोबरा डालेंगे दो तीन पीसेस और फिर ऊपर से और दाल डालेंगे। हमारा जार भर गया है गाइस, हम ऊपर से भी डालेंगे ऐसे। तो गाइस दाल को स्टोर करने का मेरा ये तरीका आपको कैसे लगा तो लाइक शेयर कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब भी कीजिए। Thank you for watching.